हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Pradeep Chauhan, आपका स्वागत करता हूं Mantrayu में। आज से हमारा बैच स्टार्ट होने जा रहा है SSC GD CONSTABLE का। उसमें टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है हमारा PROFIT AND LOSSES का। तो चलिए आज से बेसिक समझते हैं कि कैसे क्वेश्चन आते हैं पेपर में और कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले प्रॉफिट लॉसेस समझने से पहले थोड़ा सा हम बेसिक समझेंगे परसेंटेज के बारे में कि हम परसेंटेज कैसे निकालेंगे। जैसे कोई भी वैल्यू परसेंटेज में दी हो, इसको हम कैसे रियल वैल्यू में निकालेंगे, यानी कि इसको नंबर्स में निकालेंगे, या नंबर्स दिया हो तो इसको हम परसेंटेज में कैसे निकालेंगे। सबसे पहले तो ये आता है कि इसको निकाला कैसे जाता है, क्योंकि ये सबसे बेसिक होता है। इसको निकालना आपको आ गया तो आप प्रॉफिट लॉसेस में करने में आसानी होगी। जैसे ये लिखा ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट कभी भी निकाला जाता है तो इसको क्या करते हैं, ट्वेंटी ऊपर लिखते हैं और नीचे हंड्रेड लिखते हैं, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, एक बटे पाँच, ठीक है। यानी सिंपल से कहने का मतलब ये है कि जब भी परसेंटेज हटता है तो नीचे हम हंड्रेड का डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। यानी ट्वेंटी में हंड्रेड का डिवाइड हो गया, ठीक है। हमेशा हमेशा परसेंटेज जब हटेगा तो यहाँ डिवाइड में हंड्रेड आएगा। ये तो था हमारा परसेंटेज जब है तो इसको रियल वैल्यू में निकालना। अब आता हमारा क्या कि जब वैल्यू दी हुई है और उसको परसेंटेज में निकालना है तो वो कैसे निकालेंगे। तो उसके लिए हम सिंपल सी चीज़ क्या करते हैं कि जैसे ये दिया हुआ है एक बटे पाँच, तो एक बटे पाँच को निकालना है तो इसमें हम क्या कर देंगे, एक बटे पाँच हम ऐसे लिखेंगे, इसमें क्या करेंगे हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे। आप याद रखिएगा कि कभी भी परसेंटेज निकालना हो तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई होता है, और जब परसेंटेज में दिया हो और वैल्यू निकालनी हो तो उसमें हंड्रेड का डिवाइड होता है। तो इसको हम जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट। जैसे एक एग्जाम्पल और हम लेते हैं कि कैसे परसेंटेज निकाला जाता है। तो देखिए एक एग्जाम्पल, एक छोटा सा एग्जाम्पल है कि twenty five percent, twenty five percent को हम सिंपल वैल्यू में निकालना है तो क्या करेंगे, पच्चीस हम ऐसे लिख देंगे और बटे हम सौ कर देंगे। ये डिवाइड कटेगा तो कितना हो जाए, एक बटे चार, यानी एक बटे चार इसका क्या होगा, वैल्यू आ जाएगी। और जब ये कोई वैल्यू दी हुई, कोई नंबर्स दिया हो और कहे इसको परसेंटेज में निकालना है, तो सिंपल सा चीज़ क्या करेंगे, एक बटे चार इंटू हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा क्या आ जाएगा, पच्चीस परसेंट। तो ये तो था हमारा परसेंटेज निकालने का कि जब आपको पेपर में परसेंटेज नहीं समझ आ रहा है कि हम कैसे इसको वैल्यू रखें, तो सिंपल सा आप परसेंटेज ऐसे निकाल सकते हैं। ये तो थी बिल्कुल बेसिक जानकारी, ठीक है। अब क्या होता है कि पेपर में क्या होता है कि कुछ जो होते हैं आप डायरेक्टली पूछे जाते हैं और डायरेक्टली आप उसको रख के वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन पहला आता है, क्या आता है कि one by two, one by two आप जानते हो कितना होता है, फिफ्टी परसेंट, ठीक है। दूसरा जो आता है वो आता है वन बाई थ्री, ये कितना होता है तैंतीस सी आई एक बटे तीन परसेंट। उसके बाद जो तीस चौथा तीसरा आता है वो क्या आता है एक बटे चार, एक बटे चार वो कितना होता है पच्चीस परसेंट। उसके बाद आता है चौथा कितना आता है एक बटे पाँच, वो क्या होता है आपका बीस परसेंट। फिर आता है आपका पांचवा एक बटे छः परसेंट, एक बटे छः, तो एक बटे छः का क्या हो जाएगा आपका सोलह से ही दो बटे तीन परसेंट। उसके बाद आता है आपका छठा नंबर एक बटे सात, उसका क्या होता है आपका चौदह से आई दो बटे तीन परसेंट, सॉरी दो बटे सात परसेंट होता है, क्या होता है सात परसेंट। उसके बाद आता है आपका आठवां एक बटे आठ क्या होता है बारह से आई एक बटे दो परसेंट। उसके बाद आता है आपका आठवां क्या आता है एक बटे नौ, इसका क्या होता है ग्यारह से एक बटे नौ परसेंट। और फिर आता है आपका दसवां ए क्या आता है दस परसेंट, उसका क्या सॉरी दस आता है एक बटे दस, तो एक बटे दस का क्या होता है दस परसेंट। तो ये जो वैल्यू होती हैं ये वैल्यू आपका डायरेक्टली क्वेश्चन में मिलेंगे, पेपर्स में मिलेंगे कि हम अभी एग्जाम्पल के तौर पे भी समझेंगे कि ये कैसे मिलेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट वैल्यू याद रखते हैं तो ये डायरेक्ट हम लगा देंगे, ये आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप क्वेश्चन लगाते जाओगे आपको दिमाग में आ जाएगा। और बाई चांस दिमाग में नहीं भी आता है तो आप, मैंने आपको बेसिक मेथड बताया कि बेसिक मेथड से आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये तो था बिल्कुल जो बिल्कुल बेसिक है और जो आना ही आना पेपर में कि इनके बेस पे क्वेश्चन आते आते हैं वो चीज़ें हैं, यदि आप याद कर लो तो ठीक है, नहीं तो आपका तो वो मेथड है ही, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब बिल्कुल अब क्वेश्चन आते हैं जो क्या आता है PROFIT AND LOSSES का। PROFIT AND LOSSES का क्वेश्चन करने से पहले कुछ और बेसिक जानकारी जानते हैं कि प्रॉफिट लॉसेस होता क्या है और क्या-क्या उसमें फाइंड करना होता है। तो सबसे पहले आता है कॉस्ट प्राइस। क्या आता है cost price. Cost price, cost price यानी कि क्रय मूल्य। क्या आता है क्रय मूल्य। क्रय मूल्य क्या होता है आपका, यानी कि ये सीपी इसको कहते हैं। क्या कहते हैं शॉर्ट में सीपी कहते हैं। क्रय मूल्य क्या होता है खरीदने का मूल्य। क्या होता है खरीदने का मूल्य, इसको क्या कहते हैं खरीदना।
कोई भी वस्तु को हम खरीदते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, सीपी, यानी कि क्रय मूल्य। उसके बाद आता हमारा क्या, सेलिंग प्राइस। क्या आता है, सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस क्या होता है, विक्रय मूल्य। क्या होता है, विक्रय मूल्य। इसको हम क्या कहते हैं, बेचना। ठीक है, जब कोई वस्तु हम बेचते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, सेलिंग किया, यानी कि सेल कर दिया, यानी कि सेलिंग प्राइस उसको कहते हैं, यानी कि विक्रय मूल्य कहते हैं। अब इसके बाद आता है लाभ। अब क्या आता है, लाभ। लाभ कब निकलेगा? अब आप ही सोचिए कि लाभ आप कब कमा सकते हैं। जब कोई वस्तु आपने कम में खरीदी और ज़्यादा में बेच दिया तो उस पर हमें लाभ होता है। ठीक है, यानी कि सीपी ज़्यादा है एसपी से, सॉरी सेलिंग जो प्राइस है वो ज़्यादा है किससे, सीपी से, यानी कॉस्ट प्राइस से, तब तो हमें लाभ होगा। ठीक है, यदि कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है तो उस केस में क्या होगा, हानि होगा। क्या होगा, हानि, हानि, यानी कि सीपी ज़्यादा है और एसपी कम है तो यहाँ क्या हो सकता है, हानि होगा। कहने का मतलब क्या कि कोई वस्तु आपने ज़्यादा पैसे में खरीदी और कम पैसे में बेच दी तो वहाँ आपको हानि हुआ। क्यों? क्योंकि आपने दस रुपये का चीज़ खरीदा और पाँच रुपये में बेच दिया, यानी कि पाँच परसेंट, पाँच रुपये का हानि हो गया। ये तो था सिंपल सा चीज़, लाभ और हानि। अब इस बेस पे क्वेश्चन नहीं आते हैं, इस बेस पे कभी नहीं आते। आते क्या हैं, परसेंटेज पे। किसका परसेंट, प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट। तो आइए वो समझते हैं प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट क्या होता है। ठीक है, सबसे पहले आता है क्या, प्रॉफिट परसेंट। क्या होता है, प्रॉफिट परसेंट। प्रॉफिट परसेंट यानी कि लाभ परसेंट। लाभ परसेंट क्या होता है, सिंपल सी चीज, लाभ हो या हानि हो और परसेंटेज में पूछा जा रहा है तो हमेशा कॉस्ट प्राइस हमारा डिवाइड में रहता है, यानी कि नीचे रहता है हमेशा, भले वो लाभ हो या हानि हो और परसेंटेज में है तो सीपी जो होगा हमारा वो हमेशा क्या होगा, कॉस्ट प्राइस होगा वो बटे में होगा, डिवाइड में होगा, वो नीचे होगा। ठीक है, और ऊपर जो वैल्यू आती है वो क्या होता है, लाभ होता है, लाभ के केस में। यदि यही लॉस के केस में होता, लॉस परसेंटेज के केस में होता, यानी कि हानि के केस में होता, तो क्या होता, मैंने बताया कि कॉस्ट प्राइस हमेशा नीचे रहता है और ऊपर क्या हो जाएगी, हानि हो जाएगी।
अब इसको परसेंटेज में चेंज करना है, तो परसेंटेज में मैंने बताया था चेंज करने के लिए क्या होगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई, क्या होगा, या हंड्रेड से मल्टीप्लाई। ये तो आप एक फॉर्मूला के तौर पे है कि फॉर्मूला आपने समझा कि कैसे होता है, ये बिल्कुल बेसिक है, ये आपको थोड़ा सा जानकारी होनी चाहिए कि क्यों ये लॉस और प्रॉफिट में कैसे परसेंटेज होता है और क्यों होता है, ठीक है। तो ये तो था बिल्कुल बेसिक जानकारी। अब एक और चीज़, अनुपात थोड़ा सा समझते हैं, क्या है अनुपात। अनुपात, अनुपात इसको क्या कहते हैं, रेशियो। क्या कहते हैं, रेशियो। रेशियो क्या होता है, सिंपल सी चीज़, रेशियो क्या होता है, कभी भी एक्चुअल वैल्यू नहीं होती है, वो इमेजिनरी वैल्यू होती है। जैसे सिंपल सी चीज़, दो अनुपात तीन, यानी कि कोई चीज़ दो रुपये है और तीन रुपये का अनुपात में है। कहने का मतलब क्या, सिंपल सी चीज़, दूध आप ले लीजिए, मिल्क ले लीजिए, उसमें क्या होता है, पानी भी होता है और मिल्क भी होता है, तो वो किसी ना किसी रेशियो में भी तो होता है। यदि ज़्यादा वाटर होगा तो पानी पतला, दूध पतला हो जाएगा, दूध ज़्यादा होगा पानी कम होगा तो दूध मोटा होगा, तो वो रेशियो में मिलता है, ठीक है। ऐसे केमिकल्स होते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं जो रेशियो में होती है, ठीक है, लेकिन वो एक्चुअल वैल्यू नहीं होती। एक्चुअल वैल्यू कब बनती है, जब इसमें किसी चीज़ का मल्टीप्लाई किया जाता है। एक बात याद रखिएगा, मल्टीप्लाई जो होता है वो हमेशा क्या होता है, दोनों में बराबर होता है। यदि यहाँ चार का मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पर भी चार का मल्टीप्लाई होगा, यानी कि रेशियो ये कहता है, एक तरह से सिंपल सी चीज़ रेशियो होती है डिवाइड, यानी कि टू डिवाइडेड थ्री होती है। अब इन दोनों में यदि हम चार का मल्टीप्लाई करते हैं तो इन दोनों में क्या होगा, आठ और बारह काटेंगे तो वापस दो और अनुपात तीन आ जाएगा। तो ये चीज़ था रेशियो। ये बेसिक जानकारी थी कि रेशियो क्या होता है। रेशियो वाले चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि रेशियो कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो ये तो था रेशियो का, ठीक है। अब आता है क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक आ, एक आदमी एक खिलौनों को पच्चीस रुपये में खरीदता है और तीस रुपये में बेच देता है। यानी कोई आदमी होगा वो पच्चीस रुपये में खिलौना एक खरीदा और तीस रुपये में बेच दिया। यानी कि हमारे पास क्या है, कॉस्ट प्राइस क्या है हमारे पास, सीपी क्या है हमारे पास पच्चीस और एसपी क्या है हमारे पास तीस। अब आप ही सोचिए कि कॉस्ट प्राइस हमारा पच्चीस है और सेलिंग प्राइस हमारा तीस है, कितने का प्रॉफिट हो रहा है, पाँच का। पाँच का तो प्रॉफिट हो रहा है, पच्चीस में खरीदा वो तीस में बेच दिया, तो सिंपल सी चीज़ पाँच का प्रॉफिट हुआ। तो यानी लाभ तो मेरे पास आ गया पाँच का, तो अब मुझे परसेंटेज में निकालना है, क्या होगा प्रॉफिट, प्रॉफिट परसेंट यानी कि लाभ परसेंट, लाभ परसेंट। हाँ एक बात और, लाभ और आपको हानि यहीं से पता चल जाएगा। यदि लॉस होता तो कब होगा और हानि होगा, सॉरी जब लाभ होगा तो कब होगा और हानि होगा तो कब होगा। तो यहाँ हमारा क्या हो रहा है, हमारा प्रॉफिट हो रहा है यानी कि लाभ हो रहा है। तो लाभ परसेंट निकालने के लिए मैंने आपको क्या बताया था कि हमेशा क्या होता है, सीपी नीचे होता है। सीपी हमारा कितना 25 और लाभ हमारा कितना है 5 का, और मल्टीप्लाई क्या कर देंगे 100, काट दो, सिंपल सी चीज़, काटो इसको तो आप देखोगे एक बटे पाँच इंटू हंड्रेड। या तो आप ऐसा कर लो, या तो एक बटे पाँच का मैंने डायरेक्ट आपको बताया था, क्या बताया था, एक बटे पाँच का क्या होता है आपका बीस परसेंट, यानी इसका बीस परसेंट क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर वन था, ठीक है। फिर एक बार बता रहा हूँ क्या होता है, सीपी होता है हमेशा नीचे होता है। सीपी मुझे पच्चीस दिया हुआ था, एसपी मुझे तीस दिया हुआ था। पच्चीस में कोई वस्तु खरीदी और तीस में बेची, मुझे पाँच का लाभ हुआ यानी प्रॉफिट हुआ। तो प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है कि सिंपल सी चीज़, लाभ ऊपर होता है और कॉस्ट प्राइस नीचे होता है। मैंने वही किया, पाँच ऊपर है पच्चीस नीचे है, और हंड्रेड का मल्टीप्लाई करेंगे तो वो प्रॉफिट में आ जाएगा परसेंटेज में, ठीक है। या तो आप ऐसा कर लो, या तो आप सिंपल से एक बटे पाँच की वैल्यू रख दो, आपका बीस परसेंट आ जाएगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात क्या है दस अनुपात ग्यारह है तो लाभ परसेंट क्या होगा, ठीक है। यानी कि the ratio of the cost price to selling price ten अनुपात eleven, then the rate of the percentage of profit, ठीक है। यानी सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है वो, सेकंड क्वेश्चन ये कह रहा है कि कॉस्ट प्राइस लागत मूल्य। अब आप ये सोचे लागत मूल्य क्या है, लागत मूल्य कहने का मतलब क्या होता है, क्रय मूल्य, यानी कि वो कितने की लागत लेके आया, यानी कितने की वस्तु खरीद के लेके आया। तो क्या कह रहा है, सीपी और एसपी का रेशियो कितना दिया हुआ हमारा, सीपी अनुपात एसपी का रेशियो मुझे कितना दिया हुआ, दस अनुपात ग्यारह, अनुपात ग्यारह, ठीक है, दस अनुपात ग्यारह दिया हुआ। तो इसमें क्या कह रहा है ये कि कोई वस्तु दस रुपये में खरीदा है और ग्यारह रुपये में बेच दिया, लाभ कितना हो रहा है मेरे में, एक रुपये का। भाई कोई वस्तु है दस में खरीदा और ग्यारह में बेच दिया तो एक का लाभ हुआ, तो परसेंटेज क्या हो जाएगा, सिंपल सी चीज़, इसमें क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है कि प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। क्यों? क्योंकि दस में खरीदा और ग्यारह में बेच दिया तो एक रुपये का लाभ हुआ, ठीक है। तो प्रॉफिट परसेंटेज क्या हो जाएगा, प्रॉफिट परसेंटेज यानी कि लाभ परसेंट, क्या हो जाएगा, वन अपॉन कितना है हमारे पास दस, सीपी मैंने कहा था हमेशा नीचे होता है, नीचे आ गया, इसमें हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर लो तो कितना आ जाएगा, या तो आप हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर लो या तो वन बाई टेन का मैंने कितना बताया था दस परसेंट, कितना हो जाएगा टेन परसेंट। आप चाहो तो काट के भी देख सकते हो, इतना ही आएगा, ठीक है। ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक वस्तु पाँच परसेंट लाभ पर बेचा जाता है तो उसका विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात क्या होगा। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए थोड़ा सा घुमा दिया इसने, अभी तक हमें क्या दे रहा था, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य, और हमसे लाभ परसेंट पूछा था, यानी प्रॉफिट परसेंटेज पूछ रहा था। अब हमें क्या दिया, प्रॉफिट परसेंटेज दिया हुआ है। क्या दिया हुआ, तीसरा, ये कौन सा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है, थर्ड नंबर ये क्वेश्चन आ गया। तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो प्रॉफिट परसेंटेज है वो कितना, फाइव परसेंट, कितना है प्रॉफिट परसेंटेज जो है, प्रॉफिट परसेंटेज लाभ परसेंट क्या है हमारे पास फाइव परसेंट, ये तो कह रहा है। अब मैंने, अब देखो ये जो क्वेश्चन है पिछले क्वेश्चन का उल्टा है, हम ऊपर से नीचे आता है, अब ये नीचे से ऊपर चलेगा। कैसे, पाँच परसेंट का कितना होगा, तो पहले तो इसमें हम एक्चुअल वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, पहले सिंपल सा पाँच परसेंटेज हटेगा तो कितना हो जाएगा हंड्रेड, इससे ये कैंसिल हो गया तो कितना आ गया एक बटे बीस, यानी कि एक बटे बीस तो आ गया, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बताया था, मैंने ये बताया था कि लाभ प्रॉफिट परसेंटेज में क्या होता है, ऊपर जो होता है वो लाभ होता है और नीचे क्या होता है हमारा एसपी होता है, यही तो बताया था मैंने। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सीपी यानी कॉस्ट प्राइस, और ये हमारा क्या हो जाएगा आपका लाभ, यही तो बताया था। सिंपल सी चीज़ मैंने बताई थी कि कॉस्ट प्राइस क्या होता है नीचे होता है और लाभ क्या होता है ऊपर होता है, ठीक है। उसके बाद आप समझो कि बीस रुपये में कोई वस्तु खरीदी और उस पर एक रुपये का वो लाभ लेना चाहता है यानी प्रॉफिट लेना चाहता है, तो उसको कितने में बेचेगा, इक्कीस रुपये में, यानी कि बीस रुपये एक रुपये लाभ लेके बेचेगा तो कितना आएगा इक्कीस, यानी कि जो एसपी हमारा आ जाएगा वो कितना आ जाएगा इक्कीस आ जाएगा। क्यों? क्योंकि बीस रुपये में खरीदा और लाभ कितना हो रहा है हमारे पास एक रुपये का, तो वो एक रुपये जुड़ गया तो कितना बन गया इक्कीस रुपये। तो यानी कि हमारा रेशियो जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, सीपी और एसपी का रेशियो जो आ जाएगा हमारा क्या आ जाएगा बीस अनुपात इक्कीस। आप चाहो तो चेक कर लो, एक रुपये का लाभ हो रहा है, बीस में आया इक्कीस में बेच दे तो एक रुपये का लाभ, एक का लाभ हो रहा है, ये चीज़ है, ठीक है। यही हमारा क्या आ जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब थोड़ा सा टाइप चेंज हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये तो आपको बिल्कुल बेसिक जानकारी, कभी-कभी पेपर में ये क्वेश्चन आ जाते हैं, छोटे-छोटे क्वेश्चन, ठीक है। तो इसलिए मैंने ये बेसिक आपको जानकारी बता दी कि जब प्रॉफिट होगा तो कैसे निकलेगा, लाभ होगा तो कैसे निकलेगा, ठीक है। तो ये था आपका बेसिक जानकारी। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है ये देखते हैं। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सेम टू सेम वैसे क्वेश्चन ये भी है। चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि किसी वस्तु को 200% लाभ पे बेची जाती है, ठीक है। जो चौथा क्वेश्चन कह रहा है वो हमारा क्या कह रहा है कि जो प्रॉफिट हो रहा हमारा पास, प्रॉफिट हो रहा हमारे पास यानी कि लाभ परसेंट जो हमारे पास आ रहा है वो कितना आ रहा है, 200%। अब आप सोचोगे 200% का लाभ हो रहा है तो ये कैसे निकलेगा, तो इसमें भी वही वैल्यू लगेगी। कैसे लगेगा, पहले तो हम इसको रियल वैल्यू में निकालते हैं, यानी कि 200 परसेंटेज हटाते हैं, 100 कैंसिल हो गया तो कितना हो गया हमारे पास 2/1। अब आप ये सोचिए, मैंने आपको बताया था कॉस्ट प्राइस हमेशा नीचे होता है, लाभ हो रहा है या हानि हो रहा है वो ऊपर होता है। तो हमारे पास सीपी क्या आ गया, सीपी हमारे पास आ गया 1 और प्रॉफिट क्या हो रहा है 2 रुपये का, कितना हो रहा है 2 रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो इसमें क्या करेंगे कि 1 रुपये हमारे पास का सामान है और 2 रुपये का लाभ लेके बेचेंगे उसको तो कितने का हो जाएगा, 3 रुपये का, यानी कि एसपी जो हो जाएगा वो कितना आ जाएगा 3 रुपये, यही तो आएगा। यानी कि सीपी और एसपी का रेशियो क्या होगा, सीपी रेशियो एसपी बराबर क्या होगा 1 रेशियो 3, ये इसका आंसर हो जाएगा। आप चाहो तो चेक कर लो कि 1 रुपये का खरीदा 3 में बेच रहा है तो कितने का हो रहा है, 2 का लाभ, ये तो हो रहा है 2 का लाभ, ये चीज़ क्वेश्चन है, ठीक है। समझ आया आपको, ठीक है। आगे चलते हैं हम, अब आते हैं पांचों क्वेश्चन पे। पांचों क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज है, देखते हैं क्या कह रहा है। Five number question, five number question क्या कह रहा है कि यदि किसी वस्तु सॉरी सॉरी पंद्रह किताबों का लागत मूल्य कितना है, 10 किताबों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ परसेंटेज या हानि परसेंटेज ज्ञात कीजिए। इंग्लिश में क्या लिखा हुआ है, the cost price of the 50 book is equal to the selling price of the 10 books, the gain और लॉसेस परसेंटेज, ठीक है। कहने का मतलब क्या है इसका कि जो ला, लाभ हो रहा है और जो हानि हो रहा है ये हमें निकालना है कितने पे, 15 जो लागत मूल्य इसकी बुकों की है वो किसके बराबर है, 10 किताबों के विक्रय मूल्य का बराबर है। तो क्या करेंगे सबसे पहले कि 15 सीपी जो है ये हमारा कितना है, टेन एस पी के बराबर, ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है। तो सिंपल सी चीज़ हमें निकालना क्या है, या तो प्रॉफिट होगा नहीं तो लॉस होगा, परसेंटेज में निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम ये करेंगे कि हम प्रॉफिट में और लॉस में हमको पहले क्या चाहिए, एक तो सीपी चाहिए और एक एसपी चाहिए, दो चीज़ चाहिए। तो पहले हम निकाल लेंगे, क्या करेंगे, इसको इधर कर लेंगे, सीपी अपॉन एसपी बराबर क्या हो जाएगा, दस अपॉन पंद्रह, इससे ये कैंसिल हो जाएगा तो टू अपॉन थ्री हो जाएगा। तो सिंपल सी चीज़ आपने देखा, सीपी हमारे पास दो आ गया, एसपी हमारे पास तीन आ गया, यानी कोई वस्तु दो रुपये में खरीदी और तीन रुपये में बेची, कितने का लाभ हो रहा है, एक का लाभ हो रहा है। इस पर कितने का लाभ हो रहा है, एक का लाभ हो रहा है, एक का प्रॉफिट हो रहा है ये, ठीक है, एक का प्रॉफिट हो रहा है ये। तो अब निकाल लेंगे प्रॉफिट परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंटेज यानी कि लाभ परसेंट, लाभ परसेंट क्या हो जाएगा, कितना हो रहा है, एक का लाभ हो रहा है। सीपी हमारे पास क्या है, दो, यानी कि फिफ्टी परसेंट का लाभ हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यानी कि प्रॉफिट परसेंटेज क्या हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट हमारा लाभ हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेम ऐसे ही क्वेश्चन है कि यदि 25 कुर्सियों की लागत मूल्य 30 कुर्सियों के बराबर है तो उसका हानि परसेंट ज्ञात कीजिए। इसमें दे दिया मुझे हानि परसेंट, जब दे दिया तो ठीक है, नहीं दिया तो हमें तो सेंस हो ही जा रहा है कि कैसे क्या करना है, ठीक है। अब देखिए इंग्लिश में लिखा हुआ, if the cost price of the fifteen chair equal to the selling price of the thirteen chair the losses percentage, ठीक है। सिक्स नंबर क्वेश्चन आप देखते हैं, सिक्स नंबर क्वेश्चन है, क्या कह रहा है वो कि 25 कुर्सियाँ, 25 चेयर है, सीपी है, वो किसके बराबर है हमारे थर्टी, तीस एसपी के बराबर है, ठीक है, तीस एसपी के बराबर। तो सेम टू सेम पीछे जैसे क्वेश्चन के वैसे करेंगे, क्या करेंगे, सीपी अपॉन एसपी बराबर क्या हो जाएगा, थर्टीन अपॉन ट्वेंटी फाइव, ये डिवाइड हो जाएगा तो कितना आ जाएगा हमारे पास, छः पंचे तीस और पाँच। अब देखिए लॉस तो हमें कह दिया था कि लॉस हो रहा है, बाई चांस नहीं भी कहता तब भी हम समझ रहे हैं। सीपी हमारे पास कितना छः और एसपी हमारे पास कितना पाँच, इसमें कितने का लॉस हो रहा है, एक का लॉस हो रहा है, कितने का हो रहा है, एक का लॉस, ठीक है। तो अब लॉस परसेंटेज निकाल लेंगे, लॉस परसेंटेज यानी कि हानि, हानि परसेंट, ठीक है, हानि परसेंट निकालेंगे, ये क्या हो जाएगा, एक लॉस हो रहा है और हमारे पास सीपी कितना छः, मैंने इसका बताया था कितना होता है, सोलह से ही दो बटे तीन परसेंट, ये तो मैंने बताया था, ये क्वेश्चन का आंसर हो गया। देखिए बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन आया था, इसमें हमने वैल्यू पुट कर दी, एक बटे छः या तो याद कर लिया, नहीं तो हमारे पास तो वो मेथड है ही सिंपल सा, उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, इसमें आपको याद है तो फटाक देना आपने वैल्यू पुट किया, आंसर आ गया ये चीज़, ठीक है। अब आते हैं सातवें क्वेश्चन पे, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है।
ये इसका आंसर हो जाएगा। अब आता है सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। अब सातवां क्वेश्चन समझने से पहले थोड़ा सा बेसिक जानकारी और बता दूं मैं आपको। जैसे मैंने पहले आपको बताया था कि कॉस्ट प्राइस जो होती है, कभी भी इंटर कोई भी रियल वैल्यू में कॉस्ट प्राइस क्या होती है, हमेशा नीचे होती है, मैंने ये बताया था। और लाभ और हानि क्या होती है, ऊपर होती है। जैसे एक बटे पाँच है, एक बटे पाँच है। अभी पिछला क्वेश्चन किया हम लोगों ने तो क्या देखा, इसमें ये जो है नीचे वाली वैल्यू, हमेशा नीचे वाली वैल्यू क्या होती है, कॉस्ट प्राइस सीपी होती है, ठीक है। ये जो होती है वो क्वेश्चन के अनुसार चलता है, या तो लॉस होगा नहीं तो प्रॉफिट दिया होगा, या तो प्रॉफिट है ये या तो लॉस है, ठीक है। ये चीज़ है। हमें कहते हैं सेलिंग प्राइस क्या है, तो सेलिंग प्राइस कैसे निकालेंगे, मैंने आपको पिछला क्वेश्चन बताया क्या करेंगे कि यदि प्रॉफिट हो रहा है तो पाँच में ऊपर वाली वैल्यू को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा छः, यानी इसका सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, सीपी क्या हो जाएगा छः। ये तो केस है किसका, लाभ के केस में, यानी कि प्रॉफिट के केस में। यह क्या है, प्रॉफिट के केस में, ठीक है, ये चीज़। उसके बाद हानि हो रही है यानी कि लॉस हो रहा है, तो उसके केस में तो सीपी वही रहेगा। जब लॉस होगा तो एक का लॉस कब होगा भाई, कोई चीज़ बेचेंगे तो एक का लॉस कब होगा कि उसमें माइनस कर देंगे एक का, तब एक का लॉस करके वो चार चीज़ चार रुपये में बेच देगा, यानी कि लॉस कब होगा ये, यानी कि हानि होगी जो इसमें कब होगा, इसमें एक ये ऊपर वाली वैल्यू को घटा दी जाती है तो इसमें चार रुपये, यानी ये इसका हो गया सेलिंग प्राइस, ठीक है। ये चीज़ कि सिंपल सा चीज़ क्या होता है, कभी भी ऊपर वाली वैल्यू होती है मतलब लॉस है तो माइनस हो जाता है सीपी में, और यदि वो हमारा प्रॉफिट है तो प्लस हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप बेसिक जानकारी रखिएगा कि कैसे क्या होता है। सिंपल सी चीज़ आपका माइंड में इतना सेंस हो, होगा क्या कि जब ऊपर वाली वैल्यू है प्रॉफिट हो रहा है तो सिंपल सी चीज़ वो प्लस में आ जाती है, और लॉस हो रहा है तो वो माइनस में आ जाती है। और जैसे नहीं भी दिमाग में बैठ रहा है तो आप इस मेथड को देख सकते हैं कि कैसे ये हो रहा है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। अब क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज आता है। कौन सा क्वेश्चन, सातवां नंबर क्वेश्चन है। सातवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं।
सातवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक व्यक्ति ने चौदह सौ रुपये में एक साइकिल खरीदी, ठीक है, यानी कि चौदह सौ रुपये में उसने साइकिल खरीदी, ठीक है, और उसे पंद्रह परसेंट हानि पे बेच देता है, पंद्रह परसेंट हानि पे बेच दिया, तो विक्रय मूल्य क्या होगा। तो अब आप देखिए, आप सिंपल सी चीज़ पहले ये समझो, चौदह सौ को भूल जाओ आप, पहले तो आप ये समझो कि पंद्रह परसेंट हानि पे बेच दिया। तो मैंने पिछला क्वेश्चन आपको बताया था कि जब परसेंटेज में दिया हुआ है तो पहले उसको क्या करेंगे, रियल नंबर में निकाल लेंगे। जब रियल नंबर में आ जाएगा, वो वैल्यू आ जाएगी, तो उसके बाद हम लोग देख लेंगे कॉस्ट प्राइस क्या है और लाभ क्या है या प्रॉफिट लॉसेस क्या है, उसके बाद हम सेलिंग प्राइस निकाल लेंगे, ठीक है। मैंने इतना बताया था आपको, तो उसी बेस पे पहले इतना देखते हैं हम। चौदह सौ को भूल जाओ कि चौदह सौ रुपये वो दिया, वो बाद में यूज होता है। पहले तो हम ये पकड़ते हैं कि उसका मेन जो चीज़ है वो कितने रुपए में बेचा है, हानि पे बेचा है कि लॉस पे बेचा है, ये देखते हैं, ठीक है। तो कितना पंद्रह परसेंट हानि पे बेचता है, यानी कि इसको क्या होता है, लॉस हो रहा है। लॉस कितना हो रहा है, पंद्रह परसेंट का। लॉस परसेंट कितना हो रहा है, पंद्रह परसेंट का, ठीक है। यह हानि हो गया अपना, कितना हो रहा है, हानि का परसेंट, ठीक है, पंद्रह परसेंट की यह हानि हो रही है, ठीक है। अब पहले तो इसको हम रियल वैल्यू में निकाल दिया, क्या कर दिया, पहले हम परसेंटेज हटा दिया, रियल वैल्यू आ जाएगी, क्या क्या हंड्रेड कर दिया, इसको कट काट दिया, तो क्या होगा, पाँच तिरी पंद्रह, ये कट गया आपका, हाँ पाँच तिरी पंद्रह और ये हो गया बीस, ठीक है। ये आगे इतना, यानी कि ये वैल्यू कह रहा है क्या कि बीस रुपये में कोई वस्तु खरीदी होगी और उस पर तीन का नुकसान हो गया उसको, तो क्या होगा, इसको नुकसान जब हो गया तो क्या हो गया, सिंपल सी चीज़ देखा जाए तो मैंने बताई थी कि ये क्या होता है, कॉस्ट प्राइस होता है, इसको क्या कहते हैं हम, कॉस्ट प्राइस, सीपी कहते हैं, और ये हमारा क्या है, लॉस है। तो सेलिंग प्राइस मैंने बताया था कि सेलिंग प्राइस कैसे निकलता है, लेकिन वन मिनट पहले आप ये समझो कि बीस रुपये तो हमारे पास आ गए, ये इस क्वेश्चन के अनुसार कह रहा है, यानी पंद्रह परसेंट लॉस के अनुसार कह रहा है, कितना है कि बीस रुपये, लेकिन एक्चुअल वैल्यू हमारे पास कितनी है, चौदह सौ रुपये। ये तो एक इमेजिनरी वैल्यू आई है हमारे पास कि बीस रुपये में बेचा होगा और तीन रुपये का लॉस हो गया उसको, तो ये तो हमारी इमेजिनरी वैल्यू, लेकिन एक्चुअल वैल्यू हमारे कितना है, चौदह सौ रुपये। इससे कितना गुना है ज़्यादा देखा जाए तो इससे कितना है, सत्तर गुना ज़्यादा है। कैसे, चौदह सौ है भागे ट्वेंटी, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, तो कितना हो गया सत्तर, यानी कि ये वैल्यू जो है इससे कितना है, सत्तर गुना ज़्यादा है, यानी एक्चुअल वैल्यू जो है उससे सत्तर गुना हमारा ज़्यादा है। तो इसी के अनुसार पूछ क्या रहा है हमारे पास, पूछ रहा हमें विक्रय मूल्य, ये तो पूछ रहा है विक्रय मूल्य। तो जब ये हमारा आ गया चौदह सौ है, तो इससे अनुसार सत्तर है, तो सेलिंग प्राइस मेरा कितना घट गया। मैंने सेलिंग प्राइस क्या बताया था आपको, सेलिंग प्राइस मैंने बताया था आपको सिंपल सी चीज़ कि सेलिंग प्राइस हमारा क्या होता है, सेलिंग प्राइस की कॉस्ट प्राइस में से हानि यानी कि लॉसेस को घटा दी जाती है। तो कितना बच गया हमारे पास, सत्रह, ये तो बच गया हमारे पास सत्रह ही बचा। अब ये क्या कह रहा है कि जब इसके अनुसार ये सत्तर गुना है तो ये भी तो इसके अनुसार सत्तर गुना होगा, कितना आ जाएगा ये ग्यारह सौ नब्बे इसका आंसर हो जाएगा। सिंपल सी चीज़ है, फिर दोबारा मैं समझाता हूँ इसको कि कैसे क्या है। पहले तो आप इतना बेसिक जानकारी मैंने बताया था पीछे आपको कि कॉस्ट प्राइस नीचे होता है और हानि ऊपर होती है। जब सेलिंग प्राइस निकाली जाती है तो क्या करते हैं, इसमें घटा दिया जाता है तो कितना आ जाएगा सत्रह, ठीक है। बाकी नहीं इमेजिनरी वैल्यू थी, एक्चुअल वैल्यू हमारे पास क्या थी चौदह सौ, इससे कितना गुना सत्तर गुना ज़्यादा। वैसे इसमें भी इससे मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया ग्यारह सौ नब्बे आ गया। जैसे देखिए वापस मैं बता देता हूँ एक बार इसको आपको, देखिए पंद्रह परसेंट था, पंद्रह परसेंट को हम पहले फ्रैक्शन में चेंज कर दिया, इसको हंड्रेड से हटा दिया तो कितना आ गया तीन अनुपात कितना हो गया बीस। अब देखिए कॉस्ट प्राइस मेरे पास बीस है, लॉस मेरे पास तीन रुपये का हो रहा है, तो इससे सेलिंग प्राइस क्या आ जाएगा हमारा, सेलिंग प्राइस हमारा जो आएगा वो क्या आएगा सत्रह रुपये। इतना समझ आ गया आपको कि जब तीन रुपये का लॉस लेकर वो बेचेगा तो कितना आ जाएगा सत्रह रुपये, बट एक्चुअल वैल्यू बीस रुपये है इसमें, मगर एक्चुअल वैल्यू उसमें क्या कह रहा है चौदह सौ रुपये में, वो कितने में खरीदा चौदह सौ रुपये में, इससे कितना गुना चौदह सौ रुपये में, इससे कितना गुना सत्तर गुना। वैसे इसमें भी सत्तर का मल्टीप्लाई कर देंगे सेलिंग प्राइस में तो कितना आ जाएगा ग्यारह सौ नब्बे रुपये, यानी कि वो चौदह सौ रुपये में ख़रीदा और ग्यारह सौ नब्बे रुपये में बेच दिया, तो उसको पंद्रह परसेंट की हानि हो रही है। यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यानी सिंपल से मैंने आपको बताया, एक बार फिर बता रहा हूँ क्या होता है। कॉस्ट प्राइस नीचे होता है, जब हानि लेके बेचा गया तो सत्रह रुपये का उसको मिला, तो एक्चुअल वैल्यू बीस ना होकर वो कितना चौदह सौ, इससे सत्तर गुना, तो इसमें भी सत्तर गुना, ठीक है। क्वेश्चन समझ आया, आगे चलते हैं। अब आता है आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन सेम वैसे ही है, देखिए क्या कह रहा है आठवां, समझिए आप। ये क्या कह रहा है कि the There is the ten percent losses of article is sold at twenty seven then the cost price of the articles, यानी कि एक वस्तु को दो सौ सत्तर रुपये में बेचा जाता है तो उसे दस परसेंट की हानि होती है, तो उस वस्तु की लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। अब देखिए इसमें क्या पूछ लिया, कॉस्ट प्राइस पूछ लिया, क्या कह रहा है, लागत मूल्य पूछ लिया। तो कैसे क्या कह रहा है कि अब बेचा जा रहा है। अब देखिए थोड़ा सा ये डिफरेंट है, इसमें सेलिंग प्राइस मुझे दे दिया गया है कितना, दो सौ सत्तर रुपये, और इसका लागत मूल्य हम पूछ लिया गया। बट इसमें एक चीज़ तो हमें दे दिया ना, क्या दिया हुआ, दस परसेंट हानि। कितना हुआ लॉस, कितना हो रहा है लॉस, कितना हो रहा है टेन परसेंट का, यानी कि हानि कितना हो रहा है हमारा टेन परसेंट। ठीक है, टेन परसेंट को हम परसेंटेज हटा देते हैं, इससे ये कैंसिल हो गया तो क्या हो गया एक बट्टे दस। ठीक है, यानी हमारा ये तो कॉस्ट प्राइस हो गया, क्या हो गया सीपी हो गया, ये हमारा क्या हो गया हानि हो गया। ठीक है, ये तो हुआ है। तो इसको वापस एक बार करते हैं, एक बट्टे दस है तो एक रुपये ये लेके कितना का घाटा लेगा वो, नौ रुपये का, ये तो करेगा भाई, हानि हुआ तो माइनस कर दिया जाता है, एक रुपये का लॉस लेके ये नौ रुपये में बेचेगा। बट नौ रुपये वो नहीं कह रहा है, वो कितना कह रहा है दो सौ सत्तर रुपये है। भाई ये तो कह रहा है कि नौ रुपये ना होगा वो कितना है दो सौ सत्तर गुना है, इससे कितना गुना है नौ तीस सत्ताईस यानी तीस गुना, तो ये भी कितना गुना हो जाएगा तीस गुना हो जाएगा, यानी कि तीन सौ इसका आंसर आ जाएगा। यानी कि ये भी इससे कितना हो जाएगा तीन सौ गुना हो जाएगा, कितना हो जाएगा तीन सौ, तीस गुना, तो कितना हो जाएगा तीन सौ, इसका आंसर ये आएगा। ठीक है, चलिए अब नौवां क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नौवां जो क्वेश्चन है, अब यहाँ से कुछ मेथड चेंज हो जाएंगे, हल्का सा थोड़ा सा चेंज है, ज़्यादा चेंज नहीं होगा। ठीक है, ये नया टाइप एक तरह से, ये दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं इसमें। ठीक है, यानी दो मेथड होते हैं इसके करने का। तो हम पहला मेथड आपको बताते हैं और एक मेथड जो है वो नेक्स्ट क्लास में बताएंगे, क्योंकि हम दोनों मेथड आपको बताएंगे तो आपका कन्फ्यूजन हो जाएगा। तो पहला मेथड एक समझते हैं और फिर कल दूसरा मेथड समझेंगे। ठीक है, तो नवा क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक वस्तु को बहत्तर रुपये में बेचने पर दस परसेंट की हानि होती है, तो पाँच परसेंट लाभ कमाने के लिए किस पे बेचना चाहिए। तो सिंपल सी चीज़ क्या कह रहा है वो कि बहत्तर रुपये में कोई वस्तु खरीदी होगी तो उस पर पंद्रह परसेंट कितने पर, दस परसेंट की हानि हो रही है। तो वो कह रहा है कि मुझे दस परसेंट की तो हानि होगी, तो मैं पाँच परसेंट लाभ कमाने के लिए कितने में बेचूं। तो ऐसे में क्या होता है, सिंपल सी जो वैल्यू होती है उसको हंड्रेड मान ली जाती है। कितना मान लिया जाता है, हंड्रेड मान लिया जाता है। अब वो क्या कह रहा है कि हंड्रेड रुपये में एक बार उसको कितना टेन परसेंट का लॉस हो रहा है, तो इसका टेन परसेंट निकालेंगे तो कितना बच जाएगा नब्बे रुपये।
और एक बार वो कह रहा है कि मुझे पाँच परसेंट लाभ होना चाहिए, तो इसका सौ पे पाँच परसेंट लाभ कमाएंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच। अब आप ये सोचें नब्बे कैसे आया, तो सिंपल सी चीज़ आप देखो, सौ है उसमें दस परसेंट कितना है, दस परसेंट, तो हंड्रेड इंटू टेन बटे सौ, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कि दस, सौ में से दस चला जाएगा तो कितना बच जाएगा, नब्बे, ये आ जाएगा नब्बे, ठीक है। उसी तरह इसका पाँच परसेंट निकालेंगे और क्या है कि लाभ हो रहा है तो इसमें प्लस कर देंगे, ठीक है। बट क्या कह रहा है वो कि बहत्तर रुपये में बेचने पे दस परसेंट की हानि हुई, बट क्वेश्चन के अनुसार कितने की हानि हो रही है, नब्बे रुपये की, ठीक है। ये क्या कह रहा है, बहत्तर रुपये में बेच रहा है, बट वो बेच कितने में रहा है, नब्बे रुपये में, ठीक है, तभी तो उसको हानि हो रही है दस परसेंट की। इससे कितना गुना है, तो सिंपल सी चीज़ आप देखो कि बहत्तर है बटे नब्बे कितना हो गया यहाँ पे आपका नौ अटे बहत्तर बटे आपका कितना हो गया दस, इससे ये कैंसिल, तो कितना आ गया वापस चार बटे पाँच, यानी चार बटे पाँच इसका कितना गुना होगा, चार बटे पाँच गुना होगा। तो इसी अनुसार इसको भी हम चेंज करते हैं तो क्या होगा, इसमें भी मल्टीप्लाई क्या होगा, चार बटे पाँच, लाभ कमा रहा है ना इसीलिए, तो कितना हो जाएगा पंद्रह दस इक्कीस इंटू चार बटे चौरासी, ये चौरासी रुपये इसका आंसर आ जाएगा। कहने का मतलब क्या है कि जब लाभ किस पे हो रहा है और हानि किस पे हो रहा है, तो दस परसेंट के हानि हो रहा है तो बहत्तर रुपये में कोई वस्तु बेच रहा है तो उसको कितना क्या हानि हो रहा है, दस परसेंट का, लेकिन एक्चुअल वैल्यू में उसको कितना हो रहा है, नब्बे रुपये। तो नब्बे का इसमें डिवाइड कर देंगे हम तो कितना आ जाएगा, चार अनुपात पाँच। जब इसमें हम चार बटे पाँच का मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसमें भी चार बटे पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, चौरासी रुपये हो जाएगा। ये हानि होती है क्योंकि हानि दिया हुआ और ये लाभ होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप एक और देखिए तब आपको और क्लियर आएगा, ठीक है। इसके पहले एक एग्जाम्पल लेते हैं छोटा सा, नवा क्वेश्चन आपको और बेहतर समझ आएगा एक एग्जाम्पल के तौर पर। एग्जाम्पल लेते हैं हम यहाँ पे एक, ठीक है। माना कि एक वस्तु कह रहा है कि हम उसको सौ रुपये सॉरी एक सौ दस रुपये में बेच रहे हैं, ठीक है। यानी कि वस्तु जो है वो कितने में बेच रहा है, एक सौ दस रुपये में, ठीक है, एक सौ दस रुपये में। उसको क्या हो रहा है, जब वो बेचा तो पहले उसे दस परसेंट के कितना हो रहा है, हानि हो रही है, और उसके बाद दस परसेंट का लाभ हो रहा है। कितना हो रहा है, माना कि वो वैल्यू वो सौ रुपये है, उस पर कितना दस परसेंट है, नब्बे रुपये का, एक मिनट, नौ दूना अट्ठारह, नब्बे रुपये का ये लॉस हुआ और एक सौ दस रुपये का उसको प्रॉफिट हुआ। बट एक्चुअल वैल्यू हमारे पास क्या है, एक सौ दस रुपये। इससे कितना गुना है, इससे ये कैंसिल हो गया तो ग्यारह बटे नौ गुना। इसी अनुसार क्या कर लेंगे, ग्यारह बटे नौ कर लेंगे, ठीक है। ये तो कह रहा है ग्यारह बटे नौ, तो सिंपल सी चीज़, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो टू वन वन जीरो बटे नौ, इसका आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, बस आप मेथड समझो कि ऐसे क्वेश्चनों में क्या कहता है कि इतने में बेचा तो लॉस हो रहा है और इतने में प्रॉफिट कमाने के लिए क्या करना है, तो सिंपल सी चीज़ ये करना है। और आप ये सोच रहे हो कि सिंपल सी वैल्यू यहाँ पे आ जाए, तो वो बहुत कम पेपर्स होते हैं जो सिंपल वैल्यू देते हैं, नहीं तो ये ऐसे बटे ही में क्वेश्चन आते हैं। तो आपको थोड़ा सा माइंड ये लगाना है कि जो ये वैल्यू होती है हमेशा वो नीचे होती है और ये वैल्यू ऊपर होती है, क्योंकि ये एक्चुअल वैल्यू है क्वेश्चन के अनुसार और ये हमारा इमेजिनरी वैल्यू है क्योंकि हमने माना गया है, तो इसलिए, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब आता है दसवां क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि एक व्यक्ति यदि एक व्यक्ति एक वस्तु सॉरी यदि एक व्यक्ति एक वस्तु की पाँच परसेंट के हानि के बदले पाँच परसेंट लाभ पे बेच देता है तो उसे पाँच रुपये अधिक रुपये मिलते हैं, तो उसका लागत मूल्य ज्ञात कीजिए। कहने का मतलब क्या है कि कोई पेन लाया, उसने क्या किया कि पाँच रुपये में ख़रीदा, पाँच परसेंट का उसको लाभ हो गया और उसने उसको हानि पे बेच दिया, ठीक है, उसको नहीं समझा, उसने हानि पे बेच दिया, तो उसको कितना अधिक में बेचा, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो क्वेश्चन ये वापस एक बार दोबारा पढ़ रहा हूँ, देखिए क्या लिखा हुआ कि एक व्यक्ति एक वस्तु की पाँच परसेंट हानि के बदले वो पाँच परसेंट लाभ पे बेच देता है। उसको हानि हो रही थी लेकिन कोई दूसरा आया उसने लाभ पे बेच दिया, तो उसे पाँच रुपये अधिक प्राप्त होते हैं। तो सिंपल सा क्वेश्चन इस सेम वैसे क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा डिफरेंट है। इसमें भी सौ ही मान के चलते हैं। पहले वो क्या कह रहा है, जब भी क्वेश्चन कहे कि एक बार लाभ हो रहा है और एक बार हानि हो रहा है तो हंड्रेड परसेंट है कि हंड्रेड मान के हम लोग चलते हैं, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है, कितना हो रहा है, पाँच परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी कि पंचानवे रुपये का ये हानि हुआ और एक सौ पाँच का लाभ हुआ। कैसे, सौ का हम पाँच परसेंट निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, सौ इंटू पाँच बट्टे सौ, इससे ये कैंसिल, तो कितना हो गया पाँच। यानी कि जब लॉस हो रहा है तो पाँच रुपये का लॉस हो रहा है, यानी सौ में पाँच का लॉस हो रहा है तो पंचानवे हो गया, और सौ रुपये में ये हानि के केस में आ गया और ये लाभ के केस में आ रहा आपका क्या हो रहा है पाँच, यानी कि एक सौ पाँच रुपये। तो ये तो हानि और लाभ के केस में आ गया, ठीक है, ये अनुपात में आ गया। उसके बाद अब क्या कह रहा है कि उसे पाँच रुपये अधिक मिल रहे हैं। अब पहले तो ये आप सोचो इसके अनुसार कितने रुपए इसको अधिक मिल रहे हैं, भाई पंचानवे रुपये में कोई चीज़ खरीदा और एक सौ पाँच में बेचा तो कितने का उसको अधिक मिल रहा है, तो कितना मिल रहा है देखा जाए तो पाँच और पाँच दस, यानी कि उसको दस रुपये अधिक मिल रहे हैं, मिल रहे हैं। ये इसके अनुसार कह रहा है कि इसको दस रुपये अधिक मिल रहे हैं, बाकी क्वेश्चन के अनुसार क्या कह रहा है, पाँच रुपये अधिक मिल रहे हैं, उसको दस नहीं पाँच रुपये अधिक मिल रहे हैं। इससे कितना गुना, एक बटे दो गुना, ये तो मिल रहा है एक बटे दो गुना, यानी कि आधा उससे ज़्यादा मिल रहा। तो इसमें भी एक बटे दो कर देंगे मल्टीप्लाई, तो कितना आ जाएगा हमारे पास, भाई एक्चुअल जो माना गया था सौ रुपये मान के चले थे, तो सौ रुपये पे क्या है एक बटे दो मल्टीप्लाई कर देंगे तो यानी फिफ्टी रुपये, वो फिफ्टी रुपये होगा। ठीक है, फिफ्टी रुपये में वो वस्तु खरीदी गई होगी, तब वो पाँच परसेंट के बदले पाँच परसेंट लाभ पे बेच सकता है। ठीक है, तो सिंपल सी वैल्यू क्या है, हंड्रेड मान के चलती है। दसवां क्वेश्चन है आपका, ये कौन सा है, दसवां क्वेश्चन है। ये क्या कह रहा है कि हंड्रेड मान के चले हम कि हंड्रेड रुपये का वो सामान होगा जिसमें पाँच परसेंट का लॉस हो रहा है और पाँच परसेंट की प्रॉफिट हो रहा है, तो उसमें क्या होगा पंचानवे और एक सौ पाँच आ जा रहा है। उसके बाद क्या होता है, अब क्वेश्चन के अनुसार तो कह रहा है पाँच रुपये अधिक मिल रहा है, बाकी इसके अनुसार क्या कह रहा है कि दस रुपये अधिक मिल रहा है, उससे कितना आधा अधिक मिल रहा है। तो उसी अनुसार हमारा जो मेन वैल्यू है कितना हमारे पास लागत मूल्य सौ रुपये, तो वही एक बट्टे दो यानी पचास रुपये इसका लागत मूल्य आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों आज की क्लास आपको कैसा लगा? ये तो बिल्कुल बेसिक क्लास थी और ये क्वेश्चन आते भी हैं, एक एक नंबर के जो पेपर्स होते हैं उनमें आते आते हैं और भी पेपर में होते आते हैं, लेकिन ये बिल्कुल बेसिक है, ये आपको आना ज़रूरी था। यदि ये आप समझ गए तो आगे आपको आ, आने वाले क्वेश्चन में दिक्कत नहीं होगी और थोड़ा हम तेज़ चलेंगे आगे, क्योंकि आज का पहला क्लास था इसलिए बेसिक था बिल्कुल, इसलिए हम धीरे धीरे चल रहे थे। कल से हम कुछ नए क्वेश्चन और आएंगे और बहुत अच्छे आएंगे जिसमें आपको मज़ा भी आएगा करने में। तो दोस्तों यदि आपको ये क्वेश्चन समझ आ रहे हैं और आपको अच्छा लगा तो इस क्लास को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको पसंद करें और आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने को मिले और आपका पेपर और अच्छा हो। तो दोस्तों इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.